किसान भाई मिट्टी का नमूना लेते समय क्या सावधानी बरतें, ये भी ज़रा आप उन्हें बताएँ।
किसान भाइयों, मिट्टी का नमूना लेते समय हमें पाँच छः बातें हैं, उनका ध्यान रखना चाहिए। जैसे यदि हमारे खेत में गोबर का ढेर लगा हुआ है या खाद का ढेर लगा हुआ है, ऐसे स्थान से नहीं लेना चाहिए। दूसरा, यदि कोई पेड़ है, जैसे बबूल है या खेजड़ी है, उन पेड़ों के नीचे से नमूना लेना नहीं लेना चाहिए। तीसरी बात, जहाँ से पानी का धोरा निकल रहा है उसके पास से नमूना लेना नहीं चाहिए। तो चौथी बात, यदि खेत में बहुत ज़्यादा ढलान है तो ऐसे ढलान वाली जगह से भी नमूना नहीं लेना चाहिए। नमूना ऐसी जगह से लें जो बिल्कुल समतल हो।
जैसे आ, सर आपने हमें मिट्टी की जांच के बारे में तो बताया, अब आप हमारे किसान भाइयों को ये भी बताइए कि पानी का नमूना वो किस प्रकार से लें, उसकी विधि क्या है?
देखिए किसान भाइयों, पानी का नमूना भी सही तरीके से लेना चाहिए। जब हम नमूना सही तरीके से भेजेंगे तो ही हमें परिणाम अच्छे प्राप्त होंगे। हमारे यहाँ आमतौर पर कुओं से सिंचाई होती है, ट्यूबवेल से सिंचाई होती है और कुओं और ट्यूबवेल का पानी ही की ही जांच आवश्यक है, क्योंकि नहरों और तालाबों से जो सिंचाई होती है उसमें पानी के नमूने की जांच की आवश्यकता नहीं होती आमतौर पर, क्योंकि वो पानी बरसात का होता है और वो शुद्ध माना जाता है। तो किसान भाइयों, आप यदि कुआं से सिंचाई कर रहे हैं तो आप ऐसा करें कि जो एक बाल्टी लें और उस बाल्टी को कुएं में डालें, उसको दो तीन बार भर के अच्छी तरह से हिलाएं या फिर उसको अंदर ही खाली कर दें और फिर दोबारा से भरें। उसको तीन चार बार आप डुबोएंगे तो उससे क्या होगा कि जो पानी का जो नमूना हम लेने जा रहे हैं वो सही नमूना हमें मिल जाएगा। दूसरा, यदि हम ट्यूबवेल से पानी ले रहे हैं तो उस ट्यूबवेल को आप पहले पाँच से दस मिनट तक चलावें और उसके बाद उसमें उसका नमूना लें। अब ये तो आपने पानी ट्यूबवेल से निकाल लिया और कुएं से पानी निकाल लिया। किसान भाइयों, इस तरह से कुआं और ट्यूबवेल से पानी लेकर आप उसको साफ पानी की बोतल या कोई कांच की बोतल, किसी भी प्रकार का जो बोतल हो उसमें आप पानी भर के प्रयोगशाला में भिजवा सकते हैं। लेकिन भिजवाने से पहले ये ध्यान रखें कि उस बोतल को अच्छी तरह से साफ कर लिया जावे और साफ उचित ये होगा कि उसी पानी से, चाहे आपका कुएं का पानी है या आपकी ट्यूबवेल का पानी है, उसी से आप दो तीन बार उसको अच्छी तरह से धोएं और उसको खाली करें और फिर भरें। इस तरह से भर के भेजें प्रयोगशाला में। इसके अलावा ये भी ध्यान रखें कि जो पानी की बोतल है आपकी वो लबालब भरी हो, उसमें कोई खाली स्थान नहीं रहना चाहिए। इस तरह से बोतल भर के ऊपर उसके ऊपर अपना पता लिखा हुआ कोई कागज़ चिपका देवें और इस तरह से आप नमूना लेके प्रयोगशाला में भेजें।